सबको नमस्कार गिल्ली में करोना के खिलाफ टीका करन का अभियान खूब जोर शोर से चल रहा है पिछले कुछ दिनों में जब से 45 साल से कम उम्र के लोगों का टीका करन शुरू हुआ है मैं खुद कही जगे देख के आया स्कूलों के अंदर ये टीका करन का भियान शुरू किया गया है और हमारे युवाओं में खासकर जबरदस्त उत्सा है खुब युवा आ रहे हैं और टीका लगवा रहे हैं जो सरकार ने विवस्था किये अरेंजमेंट्स किये हैं उसको लेके भी लोग बहुत खुश हैं लगबग सौ स्कूलों के अंदर अभी हम लोगों ने ये विवस्था किये और इसको अब हम बढ़ा के तीन गुना करने जा रहे हैं आने वाले समय के अंदर लगबख 300 200 से 300 स्कूलों के अंदर हम ये विवस्था कर देंगे आज दिल्ली के अंदर मोटे मोटे तौर पे एक लाख वैक्सिंग डेली लग रहा है। पचास हजार 45 साल से कम उमर के लोगों को और लगबख 50,045 साल से ज्यादा उमर के लोगों को तो मोटे मोटे तौर पे एक लाख इंजेक्शन दिल्ली में डेली लग रहा हैं। और बहुत सारे लोग दिल्ली के बाहर से आके फरीदाबाद से, सोनीपत से, गुरगाओं से, गाजियाबाद से, नौइडा से, आसपास के इलाकों से आके लगवा रहे हैं। और उन्हें भी दिल्ली के अंदर की विवस्था बहुत पसंद आ रही है। लेकिन आज सबसे बड़ी अर्चन हमारे सामने है कि वैक्सिन की बहुत कमी है। अगर हमें वैक्सिन की डोजिज, हमें अगर वैक्सिन परियाप्त मात्रा में मिल जाए तो जैसे मैंने बार बार बोला है, हम तीन महीने के अंदर दिल्ली, पूरी दिल्ली को वैक्सिनेशन करना चाहते हैं। दिल्ली के लोग भी चाहते हैं दिल्ली सरकार भी चाहते हैं अगर हमें पूरी मात्रा के अंदर अगर हमें वैक्षिन मिल जाए तो हम तीन महीने में पूरा कर सकते हैं तीन महीने में पूरा करने के लिए हमें कितनी वैक्षिन चाहिए मोटे मोटे तौर पे मैं आपको समझाता हूँ दिल्ली की जनसंख्या दो करोड है बहुत ही मोटे मोटे तौर पे एक करोड लोग 18 से 45 साल के बीच के हैं 50 लाख लोग 18 साल से कम उम्र के आँ 50 लाख लोग 45 साल से जादा उम्र के हैं तो 18 साल से उपर वाले लगबग 1.5 करोड लोग हो गए, 50 लाख लोग 18 साल से कम उम्र के हैं और बाकी 1.5 करोड लोग 18 साल से जादा उम्र के हैं, इन 2.5 करोड लोगों को 2 करोड वैक्सिन लगाने हैं, तो 3 करोड वैक्सिन चाहिए, 3 करोड में से अभी तक डिल्ली सरकार को टोटल मिलाके 40 लाग के करीब वैक्सिन मिले हैं तो 2 करोड 60 लाग वैक्सिन और चाहिए 3 महीने में 2 करोड 60 लाग वैक्सिन चाहिए लगबग मोटे मोटे तोर पे 85 लाख, 80 से 85 लाख वैक्सिन पर मंत चाहिए अगले तीन महीने के लिए अगर इतने वैक्सिन हम लोगों को उपलब्द करा दिये जाएं तो दिल्ली के हर वैक्ति को 3 महीने के अंदर वैक्सिन करवाय जा सकता है 85 लाख वैक्सिन हर महीने लगाने के लिए डेली 3 लाख वैक्सिन लगाने पड़ेंगे आज हम 1 लाख वैक्सिन और अलरी लगा रहे हैं 100 स्कूलों में इसको जैसा मैंने बताया 300 स्कूल करने जा रहे हैं हम लोग तो हम अपनी capacity तीन लाख वैक्सिन पर डे बड़े अराम से कर सकते हैं इसमें कोई दिक्कत नहीं है अब जब कि हमने विवस्था शुरू कर ली है हमें पता है कि कैसे करनी है और अगले कुछ दिनों में करने जा रहे हैं तो तीन लाख वैक्सिन पर डे हम लगा सकते हैं दिल को वैक्सिनेशन कर सकता हैं यहां इससे भी थोड़ी ज्यादा ही जरूर्थ पड़ेगे जैसा मैंने बताया कि पूरे NCR रिजन से गुड़काओं से नॉड़ा से गाजियाबाद से फरीदाबाद से आसपास के सभी लाकों से लोग वैक्सिन लगवाने के लिए दिल्ली आ हुआ जाएं पिछले कुछ दिनों से हम अखबारों में भी पड़ रहे हैं कि प्रधानमंत्री जी के प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइजर ने चितावनी दिये वार्निंग दिये एक तरह से की थर्ड वेव भी आ सकती है उसके उपर सुप्रीम कोर्ट ने भी अपनी चिंता जाहिर की है लोग भी बड़े चिंतित हैं कि पहली और दूसरी ये दूसरी वेव तो इतनी जादा खतरनाक है कि अगर तीसरी वेव भी इसी तरह की रही तो पता नहीं क्या होगा तो तीसरी वेव से भी अपने आपको बचाने के लिए वैक्सिनेशन जो है ये क्यास कर रही है और हमें केंद्र सरकार से जैसे केंद्र सरकार अभी तक मदद करती आई है मुझे पूरी उमीद है कि केंद्र सरकार इसमें भी मदद करेगी हमें खास तोर से बच्चों की बड़ी चिंता है 18 साल से कम उम्र के बच्चों को अभी युवाओं को बच्चों क तो अभी ये वैक्सिन नहीं लग सकता मेरा सभी एक्सपर्ट से और केंदर सरकार से अपील है कि उनके लिए भी जल्द से जल्द कोई वैक्सिन का इंतजाम किया जाए ताकि उनको भी वैक्सिन दी जा सके उनको भी वैक्सिन लगाई जा सके आज की डेट में हमारे पास पां जल्द से जल्द उचित मत्रा में दिल्ली के लोगों के लिए वैक्सिन मुहिया कराई जाएगी नमस्कीर